सुप्रभात। हिंदी की कक्षा में बारहवीं के छात्र छात्राओं का स्वागत है। आज का हमारा विषय है कवि परिचय एवं कविता का सारांश। तो कवि परिचय, जैसे ही पहला प्रश्न पूछ आपके मन में उठेगा कि किस कवि का परिचय आज हमें पढ़ना है, और दूसरा प्रश्न क्या है, कविता का सारांश, यानी किस कविता का सारांश हम पढ़ेंगे। तो कवि का नाम है, आपके पहले प्रश्न का उत्तर है, कवि का नाम है रघुवीर सहाय, और कविता का नाम जिसका सारांश आज हम पढ़ेंगे, सारांश माने कविता के माध्यम से कवि किस घटना को या किस भावना को उजागर करना चाहता है या हम तक पहुंचाना चाहता है, हम तक माने पाठक वर्ग तक, तो है कैमरे में बंद अपाहिज। कविता एक मार्मिक कविता है और कहीं ना कहीं यह एक ऐसे तंत्र के ऊपर प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देता है जो अपने उद्देश्य से या अपने दिशा से कह लें भटक गया है। तो बाद में हम लोग कविता में जब विस्तार से इस विषय पे चर्चा करेंगे, उसके पूर्व पहले हम लोग था रघुवीर सहाय जी के बारे में जान लें। इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लखनऊ के उत्तर प्रदेश में हुआ था। यानी रघुवीर सहाय का जन्म उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लखनऊ जो है जिला है, कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में, वहाँ हुआ था। इनकी रचनाएं जो हैं अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक जो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुई थी, आरंभिक कविताएं, महत्वपूर्ण काव्य संकलन, सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, और पत्रकारिता जिसका उन्होंने ये किया था, ऑल इंडिया रेडियो के हिंदी समाचार विभाग से संबद्ध रहे थे अब। फिर हैदराबाद से निकलने वाली पत्रिका कल्पना और उसके बाद दैनिक नवभारत टाइम्स तथा दिनमान से संबद्ध रहे। इन पत्रिकाओं से इनका संबंध रहा है, किनका, रघुवीर सहाय का। सम्मान जिनसे इन्हें सम्मानित किया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार, हिंदी का सबसे बड़ा सम्मान इसे कहा जाता है, उससे सम्मानित व्यक्ति हैं हमारे रघुवीर सहाय यानी कवि। इनका निधन सन उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में दिल्ली में हुआ था। देखिए आरंभ ही वो करते हैं दो पंक्तियों से। क्या कह रहे हैं कवि, कुछ होगा, कुछ होगा अगर मैं बोलूंगा। कवि कह रहा है अगर मैं अपने साहित्य के माध्यम से, अपने रचनाओं के माध्यम से अगर कुछ बोलना चाहूंगा तो इसका असर या कुछ प्रभाव कुछ ना कुछ तो पड़ेगा। हो सकता है वह मेरे अनुकूल भी हो सकता है और मेरे प्रतिकूल भी हो सकता है, यानी मेरे विरोध में भी जा सकता है। न टूटे न टूटे तिलिस्म सत्ता का, मेरे अंदर एक कायर टूटेगा। मतलब हो सकता है कि ये जो तिलिस्म, बनावटी, मक्कारी से भरा हुआ जो ये दुनिया हो गई है, ये हो सकता है कि मेरे विरोध करने से, मेरे प्रतिकार करने से ये भले न टूटे, लेकिन मेरे अंदर का कायर यानी मेरे अंदर जो डर, जो भय, है, वो भय कहीं ना कहीं जरूर दूर होगा। देखिए, कई बार हम इंसान जब किसी भी चीज़ का विरोध करना चाहते हैं, प्रतिकार करना चाहते हैं, तो मन में एक ये भावना आती है कि सामने वाला व्यक्ति क्या सोचेगा, वो मेरे विरुद्ध कौन सा कदम उठाएगा। और इस डर या भय से क्या होता है, कई बार हम लोग सच्चाई को, सत्य को सामने नहीं ला पाते हैं। कवि कहता मैं लाऊंगा, इसका परिणाम चाहे जो हो, मैं उसे भुगतने के लिए तैयार हूं, लेकिन मेरे अंदर का डर, मेरे अंदर की वो कायरता जरूर दूर हो जाएगी। रघुवीर सहाय समकालीन हिंदी कविता के संवेदनशील नागर चेहरा है। नागर माने नागरीय जीवन जो होता है, शहरी जीवन जिसे हम कहते हैं। सड़क, चौराहा, दफ्तर, अखबार, संसद, बस, रेल और बाजार की बेलौस भाषा में उन्होंने कविता लिखी। माने आमजन की भाषा को उन्होंने अपनी कविता का विषय बनाया था। घर मोहल्ले के चरित्रों पर कविता लिखकर इन्हें हमारी चेतना का स्थायी नागरिक बनाया। हत्या, लूटपाट, आगजनी, राजनीतिक भ्रष्टाचार और छलम छदम इनकी कविता में उतरकर खोजी पत्रकारिता की सनसनीखेज रपटे नहीं रह जाते, आत्मान्वेषण का माध्यम बन जाते हैं। माने आत्मान्वेषण माने खुद का जांच करना, खुद का अन्वेषण करना, खोज करना। उन्होंने अपनी आरंभिक दो पंक्तियों जिसकी व्याख्या मैंने की वहीं पे स्पष्ट कर दिया था। और उन्होंने कहीं भी साहित्य से कोई समझौता नहीं किया, रचना से कोई समझौता नहीं किया, और एक ऐसे क्षेत्र विशेष से जुड़े हुए थे, पत्रकारिता से। आजकल पत्रकार क्या करते हैं आप देख लीजिएगा, बड़े लोगों की चापलूसी, उनकी चाटुकारिता या राजनीतिक जितनी हमारी पार्टियां हैं उनके अधीन या उनके गुलाम हो गए हैं। लेकिन रघुवीर सहाय जी के साथ ऐसा नहीं था। बोल रहे वो पेशे से पत्रकार थे, लेकिन वे सिर्फ पत्रकार ही नहीं थे, सिद्ध कथाकार और कवि भी थे। कविता को उन्होंने एक कहानी पर और एक नाटकीय वैभव दिया। जाति या व्यक्तिक स्मृतियां उनके यहाँ नहीं के बराबर है, माने वो किसी जाति या व्यक्ति विशेष को महत्व नहीं देते थे। उनके लिए समाज और पूरी सृष्टि ही मायने रखती थी, कोई व्यक्ति विशेष उनके लिए महत्वपूर्ण नहीं था। समष्टि में वो विश्वास करते थे, यानी समष्टि माने सभी लोगों के कल्याण और भलाई में वो विश्वास करते थे। इसलिए उनके दोनों पांव वर्तमान में ही गड़े हैं, बावजूद इसके मार्मिक उजास और व्यंग्य बुझी खुरदरी मुस्कानों से उनकी कविता पट पड़ी है। मानी कविताओं का ये विषय रहा है जिसका चित्र उन्होंने किया है। छंदानुशासन के लिहाज से भी वह अनुपम है, पर ज़्यादातर बातचीत की सहज शैली में उन्होंने लिखा है और बखूबी लिखा है। मैंने उनकी रचनाओं की एक विशेषता है कि वो बातचीत शैली में लिखते थे। अगर आपको भाषा या शैली के बारे में जब पूछे तो आपको ये लिखना होगा कि उनकी रचनाओं में बातचीत शैली का प्रयोग देखने को हमें मिलता है। बतौर पत्रकार और कवि घटनाओं में निहित विडंबना और त्रासदी को भी उन्होंने देखा था। रघुवीर सहाय की कविताओं की दूसरी विशेषता जो है वह छोटे या लघु की महत्ता को स्वीकार करना।
मैंने बार बार इस विषय की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करने का प्रयास किया है। यानी छोटे और लघु माने समाज में जो उपेक्षित है, जो तिरस्कृत है, जो बहिष्कृत है, उनको उन्होंने ज्यादा महत्व दिया है। महज बड़े कहे जाने वाले विषयों या समस्याओं पर दृष्टि ही नहीं डालते थे वो, उनको महत्व ही नहीं देते थे। अब जब नजर ही नहीं डालते थे, उसको देखते ही नहीं थे, तो महत्व देने की तो बात ही नहीं उठती। बल्कि जिनको समाज में हाशिए पर रखा जाता है, उनके अनुभवों को अपनी रचनाओं का विषय बनाते हैं। रघुवीर जी ने भारतीय समाज में ताकतवरों की बढ़ती हैसियत, इस पंक्तियों पर ध्यान देने की आवश्यकता है, जरूरत पड़ने पर रेखांकित कर लीजिए आप लोग, कि रघुवीर जी ने भारतीय समाज में ताकतवरों की बढ़ती हैसियत और सत्ता के खिलाफ भी साहित्य और पत्रकारिता के पाठकों का ध्यान खींचा है। रामदास नाम के उनकी कविता आधुनिक हिंदी कविता की एक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, जिसका ज्वलंत उदाहरण है उनकी कविता रामदास। नाम में ही देख लीजिए, नाम ही इसके अर्थ को अभिव्यक्त कर देता है। कविता का सारांश क्या है उसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। अत्यंत साधारण और अनायास से प्रतीत होने वाली शैली में समाज की दारुण विडंबनाओं को पकड़ने की जो कला रघुवीर सहाय की कविताओं में मिलती है, उसका प्रतिनिधि उदाहरण है यहाँ जो प्रस्तुत कविता है, कैमरे में बंद अपाहिज। कहाँ से लिया गया है? तो यह उनका जो भूल गए काव्य संग्रह है वहां से लिया गया है। उनके काव्य संग्रह का नाम क्या है? लोग भूल गए हैं। लोग भूल गए हैं काव्य संग्रह से लिया गया है यह कविता, कैमरे में बंद अपाहिज। शारीरिक चुनौती को झेलते व्यक्ति से टेलीविजन कैमरे के सामने किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे और कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए उससे कैसी भंगिमा की अपेक्षा की जाएगी, इसका लगभग सपाट तरीके से बयान करते हुए कवि ने एक तरह से पीड़ा के साथ साथ दृश्य संचार माध्यम के संबंध को भी रेखांकित किया है। सामान्यतः क्या होता है कि मीडिया की जो भूमिका होती है, विभिन्न प्रकार के जो समाचार चैनलों की जो भूमिका होती है, कैसी वह अपने कर्तव्यों से विमुख होते जा रहे हैं, उसका ज्वलंत उदाहरण है यह कविता कैमरे में बंद अपाहिज। जहां एक अपाहिज व्यक्ति आएगा तो उसकी भावनाओं को, उसकी पीड़ा को उजागर करना उनका उद्देश्य नहीं है। उनका उद्देश्य यह है कि किस तरह उनके उस चैनल की पॉपुलैरिटी बढ़े, प्रसिद्धि बढ़े, ख्याति बढ़े, किस तरह से वहां से वह ज्यादा रोजगार कर सके, पैसा कमा सके। कैसी विडंबना है देख लीजिए। जिन्हें आम लोगों के साथ जोड़ना चाहिए, आम लोगों की समस्याओं को अपने चैनलों का या विभिन्न अखबारों जो भी कह लें, नवीनतम जितने भी संचार माध्यम हैं सभी अपने भूमिका से विमुख हो गए हैं।
बोले, किसी भी पीड़ा को बहुत बड़े दर्शक वर्ग तक पहुंचाने वाले व्यक्ति को उस पीड़ा के प्रति स्वयं संवेदनशील होने और दूसरों को संवेदनशील बनाने का दावेदार होना चाहिए। लेकिन विडंबना यह है कि आप जब पीड़ा को पर्दे पर उभारने का प्रयास करते हैं, तब कारोबारी दबाव के तहत आपका रवैया संवेदनहीन हो जाता है। सहाय जी की यह कविता टेलीविजन स्टूडियो के भीतर की दुनिया को उभारती जरूर है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि इसे सिर्फ टेलीविजन माध्यम से जोड़कर देखा जाए। अपनी व्यंजना में यह कविता हर ऐसे व्यक्ति को इशारा करती है जो दुख, दर्द, यातना, वेदना को बेचना चाहता है। मान लीजिए हमारे शहर में ही, हमारे देश में ही इतनी सारी घटनाएं घटती हैं, कितने मीडिया कर्मियों ने, कितने चैनल वालों ने या कितने अखबार वालों ने सहानुभूति के अलावा आर्थिक रूप से उनकी मदद की हो, उनको किसी प्रकार की सहायता दी हो, उनके परिवार के साथ खड़े हुए हो, उनके परिवार की जिम्मेदारियों को निभाया हो? किसी ने भी नहीं। सभी बस अपनी जेबें भरना चाहते हैं और मजबूरी रोते हैं, इसका दबाव था, उसका दबाव था। अरे तो दबावों से आपको विचलित होने की आवश्यकता क्या है? आप अपने कर्तव्यों से क्यों विमुख हो रहे हैं? क्यों आप पथभ्रष्ट हो रहे हैं? आप अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन कीजिए अगर आप उस पेशे से जुड़े हुए हैं तो, अन्यथा वो पेशा छोड़ दीजिए। स्पष्टता रघुवीर सहाय जी प्रहार करते हैं उस वर्ग की तरफ। या तो अच्छी तरह से अपने उत्तरदायित्वों का पालन कीजिए, अन्यथा उससे विचलित हो जाइए, हट जाइए वहां से। इस कविता को शारीरिक चुनौती झेलती लोगों के प्रति संवेदनशील नजरिया अपनाने के लिए प्रेरित करते पाठ के रूप में भी देखा जा सकता है। इसके लिए कवि ने दूर संवेदनहीनता को रेखांकित करने का तरीका अपनाया है। वह दिखलाता है कि किस तरह करुणा जगाने के मकसद से शुरू हुआ कार्यक्रम अंत में क्रूर बन जाता है। अगर आपकी कमजोरियों को लेकर अगर कोई आपका उपहास उड़ाए, आपको कैसा लगेगा? जहां मनुष्य को सहानुभूति दिखानी चाहिए, उसकी मदद करने के लिए लोगों से निवेदन, अनुरोध, विनय जो भी कर लिया, अनुनय विनय जो भी करना चाहिए, बजाय इसके क्या हो रहा है? जब रचना को हम पढ़ेंगे तो और स्पष्ट हो जाएगी चीजें कविता को पढ़ने के दौरान कि कैसे अंत में यह पूरे क्रूरता को उजागर करती है। आज यहीं तक, धन्यवाद।